ओम शांति। आज 9 जून 2022 है। आज के Slogan से हम ये जानेंगे कि कैसे गुणग्राही दृष्टि रखने से सुखमय संसार बना सकते हैं। आइए सुनते हैं आज के Slogan द्वारा। सबके गुणों को देख विशेषताओं की खुशबू फैलाओ तो यह संसार सुखमय बन जाएगा। हर आत्मा के अंदर गुण भी है तो अवगुण भी है, लेकिन हम ज़्यादातर क्या करते हैं, हम गुणों को देखने के बजाय अवगुणों को ज़्यादा देखते हैं, अवगुणों का वर्णन ज़्यादा करते हैं। तो इसीलिए हमारे अंदर भी वही अवगुण आ जाता है, क्योंकि अवगुण देखना माना अवगुण अपने अंदर धारण कर लेना। क्यों? क्योंकि जब हम अवगुण देखते हैं तो न केवल देखते परंतु उन अवगुणों के बारे में हम अपने मन के अंदर बार-बार चिंतन भी करते हैं। जिस चीज़ का हम मन में बार-बार चिंतन करते हैं उसी का स्वरूप हम स्वयं के अंदर लाते हैं, अर्थात उसी का स्वरूप हम बन जाते हैं। इसलिए कहते हैं जैसा सोचोगे वैसा बन जाओगे। तो अवगुण देखना माना अपने में अवगुण धारण करना। परंतु बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होता। हमने अवगुण देखा, अवगुण अपने अंदर धारण कर लिया और जिस व्यक्ति के साथ, जिस माहौल में, जिस संबंध संपर्क में जिस व्यक्ति के साथ हम आते हैं, कार्य व्यवहार में आते समय अवगुण संस्कारों द्वारा या कर्मों द्वारा वो प्ले हो जाता है हमारे से, वो गलती या भूलें हो जाती है। और उस समय जब अवगुण हमसे प्ले हो जाता है तो हमारे आसपास रहने वाले सब लोग हमारे अंदर के अवगुण देखना शुरू कर देते हैं और वर्णन करना शुरू कर देते हैं। तो क्या हुआ, मेरे से जो अवगुण है वो लोगों ने कैच कर लिया, उन्होंने भी अपने अंदर अवगुण धारण कर लिया। तो इस प्रकार से एक चेन रिएक्शन की तरह हो जाता है। मैंने किसी से अवगुण उठाया, मैंने प्ले किया उस अवगुण को, फिर मैंने किसी और को दिया, फिर वो जाकर के किसी और को देंगे। तो एक रिपल इफेक्ट की तरह हो जाता है। यदि इस चीज़ को, इस चेन रिएक्शन को या इस रिपल इफेक्ट को उल्टा करें, यदि हम अवगुण देखने के बजाय गुण देखना शुरू करें तो क्या होगा, गुण ही धारण करेंगे और गुण ही हम कर्मों द्वारा प्ले करेंगे और मुझे देखने वाले जो लोग हैं वो भी मेरे से गुण धारण करेंगे, गुण देखेंगे और वर्णन करेंगे।
इस तरह से गुणों की और विशेषता भरी खुशबू जो है वो चारों ओर फैलना शुरू हो जाएगा। जिस तरह से एक बगीचे में खुशबूदार फूल खिले हुए हो बहुत सारे, तो वो फूलों की जो महक है न केवल बगीचे के अंदर सीमित रहता, परंतु चारों ओर फैलना शुरू हो जाता है और धीरे-धीरे पूरे विश्व में फैलने की संभावना हो जाती है। तो इसी तरह हम भी दूसरों के गुणों को देखें, गुणों की महक को चारों ओर फैलाएं, ताकि सब जगह पर खुशी की माहौल बने और सुखमय संसार गुणों की खुशबू द्वारा बन जाए। ओम शांति।